Hello friends, C M K sir inspiration में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज साइंस के इस महफिल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की शुरुआत करते हैं। हमने आपको पहले ही बताया था कि physics में हम आपको एकदम बेसिक लेवल से बताएंगे। तो चलिए आज यहाँ पर कुछ ऐसे सिंबल हैं जिनको हम समझ लेते हैं कि physics में इन्हें क्या पढ़ा जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट को पता भी होगा, लेकिन जिन्होंने एकदम शुरू से स्टार्ट किया है, मेरे भाई physics में कुछ भी नहीं आता, then don't worry, हम आपके साथ हैं और आपको एकदम बेसिक लेवल से लेकर के चलेंगे, है ना। तो चलिए कुछ ऐसे सिंबल हैं, संकेत हैं, क्योंकि आजकल शॉर्टकट का ज़माना है, कोई हाई इतना भागने की कोशिश नहीं करता है, सबको शॉर्टकट रूट चाहिए। तो physics में भी किसी चीज़ को दर्शाने के लिए, किसी चीज़ को व्यक्त करने के लिए कुछ शॉर्ट क्या है symbols का यूज किया जाता है। तो वही आज आपके बीच में हम लेकर के आए हैं। ये आपको दिख रहा होगा एक ही तरह। इससे अगर हम बात करें दोस्तों तो इसे पढ़ा जाता है अल्फा। क्या बोलते हैं? अल्फा, है ना। और दूसरा ये जो बी की तरह दिख रहा है इसे बोलते हैं बीटा। क्या बोलते हैं? बीटा बोलते हैं। और ये जो है इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? इसको बोलते हैं गामा। अल्फा बीटा गामा, ये तो जनरली आपको अच्छी तरह से पता होगा, है ना। अब अगला आता है ये जो त्रिभुज की तरह, देखिए इसको हम ट्रायंगल यानी त्रिभुज नहीं पढ़ेंगे, ये चिन्ह त्रिभुज की तरह दिख दिख रहा है, बट physics में इसे क्या बोलते हैं? तो इसे बोला जाता है दोस्तों डेल्टा। क्या बोलते हैं? डेल्टा। किसी के आगे ये लग जाता है तो परिवर्तन को दर्शाता है। लाइक that अगर डेल्टा क्या है, अगर डेल्टा टी लग गया है समय में परिवर्तन, डेल्टा वी लग गया है तो वेग में परिवर्तन, डेल्टा ए है तो त्वरण में परिवर्तन। तो इस तरह से इसको हम व्यक्त करते हैं। अगला ये इस तरह से कुछ एस की तरह दिख रहा होगा, लेकिन इसका सिरा ये जो कुछ ज़्यादा ही गोल है नीचे, तो इसको भी बोलते हैं डेल्टा। क्या बोला जाता है मेरे भाई? डेल्टा ही बोला जाता है, है ना। अब आता है कि ये जो दिख रहा है एन की तरह, इसे क्या बोलते हैं? तो ये physics में इसे बोला जाता है ईटा, या फिर इसको कहीं-कहीं आप एटा इस तरह से लिखा रहता है, ईटा या फिर एटा, ठीक। अगला है ये, तो इसे बोला, बोला जाता है थीटा। क्या बोला जाता है दोस्तों? थीटा। और यहां से कुछ ई की तरह दिख रहा होगा, लेकिन ये राउंड में है, है ना, ई की तरह दिख रहा है लेकिन ई है नहीं, तो इसे बोला जाता है एप्साइलन। क्या बोला जाता है? एप्साइलन।
ठीक, एप्साइलन या आधा पा भी कहीं के लिखा होता है उससे मत जाइए, लेकिन बोलते क्या है एप्साइलन। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर ध्यानपूर्वक समझिएगा, अगर हम बात करें ये कुछ इस तरह से हो जाए तो इसको बोला जाता है एप्साइलन, ऐसे भी लिख सकते हैं एप्साइलन नॉट पढ़ा जाता है। क्या पढ़ा जाता है? एप्साइलन नॉट, जिसे निर्वात की क्या बोलते हैं, इसको निर्वात की दोस्तों यहाँ पर विद्युतशीलता बोलते हैं, है ना। एप्साइलन नॉट पढ़ा जाता है निर्वात की, या फिर एप्साइलन जीरो भी आप पढ़ लीजिए, इसे बोलते हैं निर्वात की विद्युतशीलता। चलिए अग, अगला है, इसे बोला जाता है, इसे क्या बोलते हैं दोस्तों, तो इसे लेमडा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? लेमडा, ठीक, ऐसे भी लिखा रहता है लैम्डा, ठीक, पढ़ते हैं लेमडा लेकिन लैम्डा शुद्ध है। अगला है, इसे पढ़ते हैं माइक्रोन। क्या पढ़ा जाता है? माइक्रोन पढ़ा जाता है। और ये जो वी की तरह दिख रहा है लेकिन हल्का सा क्या है, तिरछा है, तो इसे पढ़ते हैं न्यू। क्या पढ़ा जाता है? न्यू, यानी आवृत्ति होती है, ठीक। लेकिन हाँ ठीक है, उसके बाद ये जो आपको दिख रहा है कुछ टी की तरह, लेकिन यहाँ से क्या है, कुछ तिरछा है, तो इसे या तो टो कहेंगे या इसी को टाउ कहा जाता है। क्या पढ़ा जाता है? टाउ। टाउ ज़्यादा इसको पढ़ते हैं, टो बहुत कम ही लोग इसको बोलते हैं, है ना। ये दिख रहा है दोस्तों, इसे पढ़ेंगे, ठीक है ना, इसे क्या पढ़ते हैं? सिग्मा। सिग्मा पढ़ा जाता है। और बात करें इसे भी सिग्मा ही कहा जाता है, ठीक है ना, इसे भी सिग्मा पढ़ा जाता है, ठीक। इस बात का ध्यान देना, दोनों का अर्थ ही है सिग्मा। अगर बात करें ये मैथ में तो ये क्या बीजगणितीय योग को दर्शाता है, ठीक। यहाँ भी कुछ वही सीन होता है। अगर इसको बात करें, ये जो त्रिभुज की तरह, सॉरी त्रिशूल दिख रहा है, तो क्या है, इसे क्या कहेंगे? त्रिशूल कहेंगे? नहीं, ये महादेव का चिन्ह अगर दिख जाए यानी त्रिशूल दिख जाए तो इसे पढ़ते हैं साई। क्या पढ़ते हैं? साई। और ये क्या है दोस्तों, जीरो बनाकर बीच से चीर दीजिए तो क्या है, इसे कहेंगे फाई, ठीक है ना। ये साई, ये फाई, ठीक, वाईफाई नहीं है, हाँ वाईफाई का भी चिन्ह, लेकिन physics में उसका इस्तेमाल थोड़ी ना होगा कभी। क्या ये क्या होता है? फाई होता है। अगला बात करें, ये कुछ पी की तरह हो, एकदम देखो कुछ ऐसे तिरछा रहता है दोस्तों, तो इसे पढ़ा जाता है रो, है ना। इसे पढ़ेंगे क्या? म्यू नॉट। क्या पढ़ते हैं? म्यू नॉट। जैसे यहाँ पे हमने बताया ना, यहाँ पे माइक्रोन या फिर इसी को म्यू पढ़ा जाता है, तो ये म्यू नॉट क्या होता है, इसे बोलते हैं निर्वात की चुंबकशीलता। अभी हमने यहाँ पे क्या बताया, निर्वात की विद्युतशीलता, और ये क्या हो गया है, निर्वात की चुंबकशीलता, ठीक। उसके बाद H अगर आपको दिखे physics में, देन H को बोला जाता है प्लांक नियतांक। क्या बोलते हैं, प्लांक नियतांक बोलते हैं, है ना। चलिए अब यहां से आता है, इस तरह से दिख जाए तो आपको, आप सभी को पता होगा ये क्या है, क्या है। इसे क्या पढ़ेंगे, ओम, यानी ओम का ये प्रतीक है, ठीक ना, ओम का ये प्रतीक होता है, ठीक। अगर यहां से W दिख जाए, W एकदम नहीं, देखिए W की तरह है, लेकिन ये इसका जो ये दोनों राउंड है कुछ, तो इससे पढ़ेंगे ओमेगा। क्या पढ़ेंगे दोस्तों, ओमेगा, यानी कोणीय आवृत्ति होता है, ठीक। और X की भांति अगर दिख जाए कहीं आपको तो समझ लीजिएगा कि ये कौन से महाराज हैं, तो ये हैं, इन्हें पढ़ा जाता है काई। क्या पढ़ा जाता है, काई पढ़ा जाता है। देखिए यहां से साई, ये रहा फाई, ये रहा काई, उसके बाद नीचे पाई, ठीक। इसे पढ़ेंगे, ए के ऊपर जीरो है तो इसे पढ़ा जाता है, हाँ, एंगस्ट्राम। क्या पढ़ते हैं, एंगस्ट्राम पढ़ते हैं, ठीक। क्या पढ़ा जाता है दोस्तों, एंगस्ट्राम पढ़ा जाता है। और ये है, ठीक है ना, आर की तरह दिख रहा है, इसे पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, पाई पढ़ा जाता है। तो ये कुछ बेसिक से सिंबल हैं, बेसिक से संकेत हैं, जो चिन्ह हैं, आपको जो रिमेंबर करना है, क्योंकि ये physics में कहीं ना कहीं अगर आपने इन्हें मिस कर दिया देन आपको प्रॉब्लम हो सकती है। क्यों? क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा कि इसका मतलब क्या है, इसे कहते क्या हैं, तो आप क्या जानेंगे। आई होप कि ये सेशन आपके लिए बहुत ही मज़ेदार रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्यार से एक लाइक कर देना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि उनकी भी तैयारी एक बेहतर ढंग से हो सके। सो मिलते हैं किसी और मज़ेदार टॉपिक के साथ। Love you, bye bye, take care.